Good morning friend, Radhe Radhe, कैसे हैं आप सब? और ये देखिए हमारे घर से बाहर का व्यू। हमने आपको पहले भी बताया था कि हमारे घर से बाहर का व्यू बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए अभी सनराइज़ भी नहीं हुआ है और कितना सुंदर व्यू लग रहा है। कल से हवा बहुत ही ज़्यादा तेज़ चल रही थी। चलिए तो अब घड़ी में बजे हैं साढ़े पाँच और ये है मेरा चाय का टाइम। दूध और पानी हमने गर्म होने के लिए रख दिया था, इसी में हम पत्ती डाल देते हैं और थोड़ी सी अदरक, साथ में दो लौंग डाल देंगे। गला कुछ ख़राब चल रहा है इसलिए आजकल हम चाय में लौंग डालकर पी रहे हैं। चाय में जब तक उबाल आता है तब तक हम ब्रश कर लेते हैं। और इधर देखिए चाय में उबाल भी आ चुका है। चलिए तो चाय को हम छान लेते हैं। आप लोग भी आकर हमारे साथ चाय पी लीजिए। चाय हम बालकनी में पी रहे थे और यहाँ पर हमने थोड़ा सा गेहूँ डाल दिया था और गेहूँ डालते ही ये देखिए सुबह के टाइम पर ही कितने सारे कबूतर आ गए हैं। पहले कम आते थे लेकिन जैसे जैसे हम गेहूँ डालने लगे ना, कबूतर बहुत ज़्यादा यहाँ पर आने लगे हैं। थोड़ा सा जाल हमने कटवा दिया है और वहीं से हम गेहूँ डाल देते हैं। अब करते हैं सफाई का काम। अभी सभी बच्चे और हस्बैंड सब सो रहे हैं तो हम जल्दी जल्दी यहाँ पर झाड़ू लगा रहे हैं। झाड़ू लगाने के बाद नहाकर पूजा करेंगे। पूजा हम सुबह ही करते हैं इसलिए पहले हम झाड़ू लगा लेते हैं, जल्दी जल्दी झाड़ू लगाते हैं। इधर ये देखिए हमारी बेटी सो रही है। ये तकरीबन आठ बजे उठेगी क्योंकि ये ऑफिस जाती है। पूरे घर में साफ सफाई हम कर चुके हैं। बेटा हमारा उठ चुका है। अब हम नहा धोकर मंदिर में आ गए हैं। आज पोछा हमने नहीं लगाया, कान्हा को हमने उठा दिया है और अब मंदिर की साफ सफाई कर लेंगे। पोछा इसलिए नहीं लगाया क्योंकि आज हम कुछ कपड़े धुलेंगे और थोड़ा सा साफ सफाई भी करेंगे क्योंकि जन्माष्टमी आ रही है, थोड़ी सी साफ सफाई भी ज़रूरी है। पूजा के सारे बर्तन ले गए हैं हम। अब देखिए पूजा के बर्तन भी हमने धुल कर रख दिए हैं। दो गिलास हैं, उनमें हमने गंगा जल, यमुना जल डाल दिया है और लोटे में गंगा जल डाल दिया है। सबसे पहले कान्हा को स्नान करा देते हैं। आज कान्हा को हम ब्लू कलर के कपड़े पहनाएंगे, मैचिंग ज्वेलरी। बताइएगा कि हमारे कान्हा श्रृंगार करने के बाद कैसे लगते हैं। केसर और तिलक हम लगा देते हैं, पगड़ी, मैचिंग पगड़ी और बांसुरी कान्हा को हमने दे दी है। और अब हम आरती कर लेते हैं। पूजा खत्म हो गई। इधर बालकनी में हम पौधों पे पानी डाल देते हैं क्योंकि हम पानी एक दिन छोड़ एक दिन डालते थे क्योंकि बरसात का टाइम था, इतना पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी क्योंकि हमारी तरफ धूप भी थोड़ी सी कम आती है।
दो तीन दिन बाद मशीन में हमने कपड़े भर दिए थे, कपड़े काफ़ी ज़्यादा हो गए थे, इसलिए सोचा कपड़े भी हम धुल देते हैं। इधर मशीन को हमने कपड़े भर के चालू कर दिया है। ब्रेकफास्ट में आज हमने सैंडविच खाई थी, जो कि हमने शूट नहीं करी। बारह बज चुके हैं और ये है लंच टाइम, इसलिए हम सीधा आपके साथ लंच की ही रेसिपी शेयर करते हैं। यहाँ पर हमने एक लौकी ली है, इस पर हमने हल्का सा तेल लगा लिया है। लौकी आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लीजिएगा। तो सबसे पहले फोक से लौकी को हम इस तरह से छेद कर लेते हैं। आज हम आपके साथ रेसिपी में लौकी का भरता बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये देखिए पूरी लौकी को हमने फोक से छेद कर लिया है। अब इस तरह की एक हमने जाली ली है, उस पर हम लौकी को रख देंगे और साथ में एक छोटी सी लहसुन की हमने गांठ भी रख दी है। लौकी को घुमाते हुए सभी तरफ से अच्छे से हम भून लेंगे। लौकी को जब आप भूनेंगे ना तो ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो जाती है और अच्छे से अंदर तक ये भुन जाएगी। ये देखिए पूरी लौकी बहुत अच्छे से भुन चुकी है। ये देखिए पूरी काली हो चुकी है लौकी। अब इसको थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। अब इधर हमने एक बड़ा सा बर्तन लिया है, उसमें पानी भर दिया है और चाकू से हल्का सा ये लौकी का जो छिलका है काला काला, इसको हम छील कर उतार लेते हैं। बहुत आसानी से उतर जाता है। अब ऊपर का पार्ट हम काट देंगे लौकी का और इसको बड़ी है इसलिए दो टुकड़े हम कर लेते हैं इसके। अब इसके छोटे छोटे हम पीस कर लेंगे। ये देखिए अंदर तक लौकी काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। आप यहाँ पर ताज़ी लौकी लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी कोई-कोई लौकी होती है ना जो बिल्कुल भी गलती नहीं है, तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए ध्यान रखिएगा लौकी एकदम फ्रेश और पतली हो। लौकी के टुकड़े चॉपर में डालकर हम अच्छे से इसे चॉप कर लेते हैं। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप मिक्सी में भी इसको, मिक्सी को ऑन ऑफ करते हुए पीस लीजिए, ज़्यादा बारीक मत करिएगा आप इसे। अब इधर हमने एक कढ़ाई में तेल लिया है। तेल गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग डालकर जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। यहाँ पर एक बड़ा प्याज था जिसको हमने चॉप कर लिया था, साथ में आधा इंच अदरक का टुकड़ा है और जो लहसुन हमने भूना था ना उसी को हमने छीलकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे, ज़्यादा प्याज को इसमें हम भूनेंगे नहीं। प्याज का कलर जब हल्का चेंज हो बस आप उतना ही भूनिएगा। ये दो टमाटर हैं, इसी के साथ हमने एक हरी मिर्च भी काट कर टमाटर के साथ ही पीस दी थी। टमाटर की प्यूरी डालेंगे। अब कुछ मसाले डालने हैं, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और कलर के लिए इसमें हमने थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। आप डालना चाहें डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। नमक डालेंगे और अच्छे से इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए हम भून लेंगे, जिससे टमाटर और सारे मसाले बहुत अच्छे से भुन जाएँ। दो से तीन मिनट हो गए और देखिए सभी मसाले बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। अब यहाँ पर हमने दो से तीन चम्मच पानी डाल दिया है, क्योंकि लौकी है ना थोड़ी सी हार्ड रहती है, इसलिए थोड़ा सा अगर इसमें हम पानी डाल देंगे तो लौकी अच्छे से गल जाएगी। अब जो लौकी को हमने ग्रेट किया था उसको हम डाल देते हैं और अच्छे से मसाले में लौकी को मिक्स कर देंगे, ढक देंगे और लो फ्लेम पर इसे कम से कम नहीं तो 10 से 12 मिनट तक आप इसे पकने दीजिए। और लीजिए हमारा लौकी का भरता बनकर तैयार हो गया। ऊपर से इसमें कटा हुआ हरा धनिया हम डाल देते हैं और एक नई इमेजिंग और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लौकी का भरता बनकर तैयार है। इधर हमने आलू टमाटर की एक सब्ज़ी और बना ली थी, रोटी, खीरा और गाजर का सैलेड। और लीजिए आज हमारा लंच यही है। लंच हो गया और हम सबने खा भी लिया। अब आता है बर्तन धोने का टाइम। झटपट से चलिए तो बर्तन भी हम निपटा देते हैं। बर्तन निपटा देंगे तो किचन साफ़ सुथरा हो जाएगा। और आज तो वैसे भी मुझे बहुत बड़ा काम है, थोड़ी सी डस्टिंग वगैरह भी करनी है, इसलिए जल्दी जल्दी सारे बर्तन हमने धुल कर रख दिए हैं। और सिंक भी हमने साफ़ कर दिया है। मशीन में हमने चादर भी धुलने के लिए डाल दिए थे, इसलिए नए चादर हम बिछा देते हैं। जन्माष्टमी है, वैसे भी थोड़ी सी सफाई ज़्यादा ज़रूरी है, दो तीन दिन में थोड़ी थोड़ी करेंगे तो सारी सफाई हो ही जाएगी। इधर हमने अपने बेडरूम के चादर बदल दिया है और अब बच्चों का भी बेडरूम हम साफ़ कर देंगे। थोड़ी सी बेड पे जो डस्टिंग आ जाती है उसको भी हमने कपड़े से पोंछ कर अच्छे से साफ़ कर दिया है। हमारा रूम अच्छे से साफ़ हो चुका है। इधर ये हम बच्चों के रूम में आ गए हैं। बच्चों का रूम भी हम बिल्कुल इसी तरह से साफ़ कर देते हैं। उसके बाद हम पोंछा लगाएंगे और फिर से एक बार नहाएंगे और चाय पियेंगे। ब्लॉग को आज हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो कैसा लगा आपको हमारा ब्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और यदि ब्लॉग अच्छा लगे तो उसे लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। जल्दी ही एक नए ब्लॉग के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.